तो दोस्तो आज हम दुरलब कश्चप गैंग के दो वांटेड बदमास चैन से के और सानु बावा की पेशी को लेकर बात करने वाले हैं। बताते हैं आपको पूरी जानकारी वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। गोली चल गई है मेरी यान दुरलप कश्चप गैंग के मेंबर चैन सीके और सानुबावा ने अनेल दिक्चे धत्यकांट को अंजाम देने के बाद एक लाईू किया था और उस लाईू में केके सी गैंग को भी धमकी दी थी जिसके बाद सानुबावा चैन सीके और इनके कुछ साती फरार हो चुके थे इसके बाद पुलिस को जब इनकी खबर लगी तो पुलिस इनको ढूंडने लगी जिसके बाद चैन सीके और सानुबावा ने कैई दिनों तक फरारी काटी थे लेकिन लाश्ट में जाकर पुलिस ने दोनों को गरबतार कर लिया था दोनों के उपर मर्डर का केस लगा हुआ है और वो जब से ही अब तक जेल में है बीच में दोनों की पुलिस ने अलग-अलग पेसी करवाई थी लेकिन दोस्तो अब अनिल दिक्षित अत्यकांड के आरोपी रहे चैन सीके और सानुबावा के पेसी एक साथ करवाई है दोस्तो दुरलब कश्चप गैंग के मेंबरों ने चैन सीके और सानुबावा को लेकर कुछ वीडियोज सेयर की हैं जिनमें चैन सीके और सानु बावा साथ साथ पेशी पर जा रही हैं दोस्तो इस परकार दुरलब कश्यप गैंग के मेंबर चैन सीके और सानु बावा की पेशी हुई थी और पेशी पर दुरलब कश्यप गैंग के अनेको मेंबर पहुँचे थे आपको पता होगा कि दुरलब कश्यप गैंग के मेंबर चैन सीके के केस को दुरलब कश्यप गैंग का वकील अभी से एक बैरागी लड़ रहा है तो दोस्तों कुछ इस प्रकार चैन सीके और सानु बावा की पेशी हुई थी तो दोस्तों आप कैसोचते हो सानु बावा और चैन सीके को लेकर कॉमेंट सेक्षन में अपनी रायत जरूर दें आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मत्रम